ओके, सो अगर मैं आपको कहूँ कि इस फेस पैक को जो DIY face pack pack है, इसको लगाने के साथ आपकी जो फेस के डार्क स्पॉट्स हैं वो दूर हो जाएंगे, आपकी स्किन के ऊपर अगर ब्लैकनेस है वो दूर हो जाएगी, झुर्रियाँ की प्रॉब्लम है जिसको हम रिंकल्स बोलते हैं, अगर मैं बोलूँ वो दूर हो जाएंगे तो आपको कैसा लगेगा? बिकॉज ये इतना ईजी टू मेक है, ईजी टू अप्लाई है। अगर आप इसको डेली भी यूज़ करते हो, रात को सोने से पहले लगाने के साथ साथ ही आपकी स्किन में ये हीलिंग प्रॉपर्टीज़ है इसमें, तो जिसके साथ अगर आपकी स्किन कहीं से इरिटेटेड है, ड्राई है, आपको प्री मेच्योर एजिंग की प्रॉब्लम आ रही है, तो आपके फेस के ऊपर अनचाहे बाल हैं, तो आपको कैसा लगेगा कि अगर इतनी सारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन बस एक ये DIY मास्क है, तो रिज़ल्ट आपके सामने है, स्किन आपकी बहुत ही ज़्यादा चमकदार हो जाएगी। अभी फेस्टिवल्स शुरू हो गए हैं तो फेस्टिवल्स में ग्लो करना किसको अच्छा नहीं लगता है, और इसके साथ आपकी स्किन टाइट हो जाएगी, इंस्टेंट टाइटनिंग इफेक्ट मिलेगा। अगर आपकी स्किन के ऊपर पोर्स हैं वो पोर्स आपके मिनिमाइज हो जाएंगे। और ग्लो की बात तो मैं ना ही करूं, बिकॉज ग्लो तो आप अभी देखेंगे जब इसको अप्लाई करके मैं आपको लाइव दिखाने वाली हूं कि आपकी स्किन में एक ऐसी चमक आएगी जैसे कि किसी ने आपके फेस के ऊपर हाईलाइटर लगाया होगा, लेकिन वो हाईलाइटर नहीं होगा, इस DIY face mask का कमाल होगा जो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और ये आपको मैं बोलूँगी कि सिर्फ खाना ही नहीं है, सॉरी लगाना ही नहीं है, खाना भी है, तो कैसा रहेगा? बिकॉज जो इंग्रेडिएंट्स मैं यूज़ करने वाली हूँ वो हमारी किचन में ईजिली अवेलेबल होते हैं। तो चलिए अब वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं ज़रूर से आपको रिक्वेस्ट करूँगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना एंड बेल बटन को भी हिट ज़रूर से करना। चलिए अब हम DIY मास्क बनाना शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें मैं जो यूज़ करने वाली हूँ वो है एल्प्स गुडनेस की अम्बा हल्दी। अब आपने हल्दी के बहुत सारे बेनिफिट्स सुने होंगे और ये हल्दी पाउडर मैंने इसीलिए एल्प्स गुडनेस का बताया है आपको, बिकॉज ये एक तो ये ईजिली आपको मिल जाएगा ऑनलाइन और काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है, और अफोर्डेबल के साथ साथ आपको क्वांटिटी भी काफ़ी अच्छी मिलती है। और इसको यूज़ करने के बाद आपकी स्किन के ऊपर जो चमक और निखार आएगा वो मैं आपको क्या ही बताऊं, क्योंकि इतने ज़्यादा इसके फ़ायदे हैं। नॉर्मल हल्दी आपने नहीं लेनी है जो आपकी किचन में होती है, वो वाली हल्दी नहीं, आपने अम्बा हल्दी यही वाली लेनी है जो स्पेसिफिकली बनी होती है, हमारी सन टैन को ख़त्म कर देती है। अब चाहे सर्दी हो या गर्मी, हर मौसम में हमें सन टैन तो होती ही है। डार्क सर्कल्स है तो उनको ये दूर करती है, अगर आपकी स्किन के ऊपर एक्ने पिंपल्स हैं तो उसको भी ये बिल्कुल ख़त्म कर देती है। और 99 इसकी एमआरपी है, लेकिन आपको और भी ज़्यादा डिस्काउंट के ऊपर मिल जाएगी। और अगर आपके फेस के ऊपर अनचाहे बाल होते हैं ना तो उसको भी अम्बा हल्दी दूर करती है। बिकॉज जब ये ड्राई होती है तो ड्राई होने के बाद जब हम इसको रिमूव करते हैं, जैसे ही हम उबटन लगाते हैं, उसमें लगाते हैं ना, तो उस आपके अनचाहे बाल भी दूर होते हैं और इसमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। और इसको आप ना कि सिर्फ स्किन के ऊपर अपने बालों में भी यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज़ ये आपकी हेयर फॉलिकल्स को नरिश भी करती है और स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करती है। आपकी स्किन के ऊपर अगर आपकी बालों में मान लीजिए आपकी ग्रोथ बंद हो गई है तो आपकी हेयर ग्रोथ को भी बूस्टअप करती है। अगर आपकी ड्राई फ्लेकी स्कैल्प है उसको भी ये मॉइस्चराइज करती है। अब जैसे सर्दियाँ शुरू हो गई हैं, सबको ड्राइनेस की प्रॉब्लम आने वाली है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम आने वाली है। और इसी के साथ मैंने ये मैजिकल इंग्रेडिएंट, मैजिकल पाउडर मैं जिसको बोलूँगी बीट रूट। बीट रूट हमारी किचन में अवेलेबल होता है, उसको आपने खाना है, लेकिन लगाने के लिए आपने ये पाउडर परचेज़ करना है जो कि आता है सिर्फ सेवेंटी फाइव रुपीज़ का ओनली। आपको बहुत सारी महंगी महंगी क्रीम लेने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट ये बीट रूट पाउडर और अम्बा हल्दी के साथ जो मैं बहुत ही बढ़िया वाला पैक आपको बना के दिखाने वाली हूँ, उसके साथ आपकी स्किन के ऊपर ये बहुत ज़्यादा मैजिक करने वाला है। अब बीट रूट यहाँ पे दिखाया है तो बीट रूट के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। सबसे पहले तो ये खून बढ़ाता है अगर हम इसको खाते हैं, और अगर हम इसको अपने बालों में या अपनी स्किन के ऊपर लगाते हैं तो भी ये बहुत सारे अनेक हमें फ़ायदे देता है। अगर बीट रूट की बात की जाए तो हमारी स्किन के ऊपर ये अगर बहुत ज़्यादा डार्कनेस है ना, डार्क स्पॉट्स हैं, एक्ने स्कार्स हैं, उनको ये इंस्टेंट, आपको मैं बोलूँगी अगर आप इसको रूटीन में अप्लाई करते हैं ना तो आपको इंस्टेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे मैं आपको क्यूकम्बर का टोनर दिखा रही हूँ। अगर आपके पास ये क्यूकम्बर का टोनर नहीं है, वैसे तो ये फोर्टी फाइव रुपीज़ का है, अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं खादी गोल्ड का ये ले सकते हैं। अगर नहीं तो आप सिंपली खीरे का जूस आपने यूज़ करना है, क्योंकि खीरा जो होता है हमारी स्किन से ब्लेमिशेस को दूर करता है और हमारी स्किन में एक चमक पैदा करता है। और अगर मैं आपको बताऊं कि इन दोनों के कॉम्बिनेशन को अगर आप अलग-अलग यूज़ करना चाहते हो तो सिंपली आप पानी में भी मिक्स करके यूज़ कर सकते हैं, बट मैं आपको रेकमेंड करूँगी, सजेस्ट करूँगी अम्बा हल्दी और बीटरूट पाउडर, इन दोनों का कॉम्बिनेशन आपके लिए जादुई कॉम्बिनेशन होने वाला है। आपकी स्किन को एकदम से चमकदार बनाएगा, आपकी स्किन के ऊपर ग्लो आएगा, आपकी स्किन के ऊपर से ब्लैकनेस को रिमूव करेगा। मलाज्मा, ब्लेमिशेस जो होती हैं, जो छाइयाँ होती हैं, झाइयों का इलाज अगर आप मेडिकेटेड वे से ले चलते हो तो बहुत लंबा समय चल जाता है उसमें, और ज़रूरी नहीं है कि उसके साथ जाए या ना जाए। तो मैं आपको ज़रूर से बताऊंगी कि अगर आप रोज़ इसको रात को सोने से पहले लगाते हो या हफ्ते में तीन बार लगाते हो, तीन बार तो हफ्ते में आपने लगाना ही है, तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा चमकदार बन जाएगी। अब यहाँ पे मैंने एक खाली बोल लिया है कांच कांच का, और इसमें मैं एक चम्मच डालूंगी, एक से दो चम्मच डालूंगी ये बीट रूट पाउडर के। अगर आपको कहीं और से मिल जाता है तो वो भी आप ले सकते हैं, वरना ये Alps goodness का बहुत ही ज़्यादा प्योर वाला बीट रूट पाउडर है। लिंक आपको मैं डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ पे जाके आप परचेज़ कर सकते हैं। वैसे मैंने इसको Purplle डॉट कॉम से परचेज़ किया है, आप डायरेक्ट Purplle से भी जाके अपना कर सकते हैं इसको परचेज़। और अगर आपने Purplle डॉट कॉम की ऐप डाउनलोड करनी है तो मैं आपको लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ पे जाके भी आपको अगर आप डाउनलोड करोगे तो आपको हंड्रेड रुपीज़ ऑफ मिलेंगे आपके फर्स्ट ऑर्डर के ऊपर। तो चलिए बीट रूट पाउडर ले लिया है मैंने दो चम्मच, और अपनी अपनी क्वांटिटी के हिसाब अपने बना सकते हैं, दो जने लगाने तो चार आप बना सकते हैं, और आप पूरी बॉडी के ऊपर भी इस फेस पैक को बना सकते हैं, इस DIY मास्क को अप्लाई कर सकते हैं। और अब इसमें मैं ऐड करूँगी हल्दी, जो अम्बा हल्दी है वो ही यूज़ करनी है। मैं बार बार बोल रही हूँ, बाद में मत आके मेरे को बोलना कि मेरे को रिज़ल्ट अच्छा नहीं मिला, तो आपको ये अम्बा हल्दी ही मिलनी है और ये बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है जिसको आप परचेज़ ना कर पाओ। You can see the colour of this haldi, कितनी ज़्यादा बढ़िया lemon, bright lemon yellow shade है इसका, बिकॉज ये प्योर अम्बा हल्दी है जो स्पेसिफिकली बहुत लंबे समय से हम, अगर मैं बोलूँ तो ये आयुर्वेदिक मेडिसिन्स में भी यूज़ होती हैं। तो इस दोनों के मिक्सचर के साथ आपकी जो DIY मास्क है उसको आप रेडी करोगे, और इस मास्क में आपने यूज़ करना है कुकुम्बर जूस, खीरे का रस आपने इसमें मिक्स कर लेना है। मेरे पास खीरा नहीं था इस बार इस टाइम पे अवेलेबल, तो मैंने इसमें ये कुकुम्बर टोनर डाल लिया है, और ये भी बहुत बढ़िया टोनर है, मैं काफ़ी टाइम से इसको यूज़ कर रही हूँ। और आपने मिक्स करने के बाद इसको अच्छे से अपनी कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए, जितनी ज़रूरत है उसी हिसाब से अपनी अपनी पेस्ट बना लेनी है। अच्छे से मिक्स कर लेना है जिसके साथ आपकी कोई भी इसमें लम्प्स ना बने, और जितनी आपने क्वांटिटी है उसी के हिसाब से बना लीजिए। और इसको रात को सोने से पहले लगाना है, ये मैं आपको दोबारा से रिपीट कर देती हूँ। दिन में आप नहीं लगाओगे क्योंकि विटामिन सी होता है बीट रूट में, चाहे आपकी स्किन सेंसिटिव है अगर आपकी नॉर्मल है, लेकिन फिर भी आपने इसको रात को सोने से पहले लगाना है। हफ्ते में तीन बार लगा लीजिए, मंडे, वेंसडे एंड फ्राइडे, कोई भी आप हफ्ते में तीन अपने दिन सेट कर लीजिए, याद से आपने लगाना ही लगाना है। और अब इसकी जो अच्छे से मैंने मिक्सचर है वो रेडी कर लिया है, और स्किन को वॉश करके ही फेस पैक लगाना है। आपकी स्किन अच्छे से धुली होनी चाहिए, साफ़ होनी चाहिए। अब यहाँ पे मैं इसको लगाना शुरू कर रही हूँ, और इसको लगाने के बाद आपने पंद्रह से बीस मिनट, पच्चीस मिनट तक आराम से रखना है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी। इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि सोने से पहले लगाना, जब आपका कोई काम ना हो घर का। तो आप अगर आप लड़के हो लड़की हो, if you are a teenager, if you are a girl boy, कोई भी एज, कोई भी इसमें है नहीं, लिमिट नहीं है, तो आप कोई भी इसको अप्लाई कर सकते हो। आपकी एक्टिव एक्ने है ना, तो वो भी मैं आपको बोलूँगी कि रातों रात आपके जो एक्ने हैं वो बिल्कुल दब जाएंगे, ठीक है, वो बढ़ेंगे नहीं बल्कि वहीं पे ख़त्म हो जाएगा। मैं आपको गारंटी देती हूँ, अगर आप हफ्ते में तीन बार लगाते हो तो आपकी जो स्किन के ऊपर ब्लेमिशेस, मार्क्स, झुर्रियाँ वो धीरे धीरे कम होनी शुरू हो जाएंगी, लेकिन आपने कॉन्स्टेंटली अप्लाई करना है। जैसे मैंने बोला कि 25 मिनट तक लगा के रखना है, उसका एक कारण ये है कि एक तो अच्छे से आपकी स्किन के ऊपर जब ये ड्राई होगा तो ये अपना अच्छे से काम कर पाएगा। सेकंड, अगर आपके फेस के ऊपर बहुत ज़्यादा अनचाहे बाल हैं, जिनको हम बोलते हैं कि फेशियल हेयर्स, उनको क्या है आपने अपवर्ड डायरेक्शन में, उल्टी डायरेक्शन में, अगर बाल आपके नीचे की तरफ हैं तो उसको अपवर्ड डायरेक्शन में आपने धोते समय रिमूव करना है। तो अगर आपके धीरे धीरे एक्स्ट्रा फेशियल ग्रोथ है ना, जो आपको अनइवन हमें चाहिए नहीं है, जो अनवांटेड हेयर सॉरी, तो वो भी आपके दूर हो जाएंगे। अब अनइवन स्किन होती है हमारी, अब अराउंड हमारी चिन एरिया और हमारे जो फोरहेड के पास, वहाँ से भी आपने अच्छे से फेस पैक को लगाना है। अब आप देख रहे हैं कि मैंने अपनी नेक के ऊपर भी अप्लाई किया है। कभी भी कोई भी स्किन केयर प्रोडक्ट हो उसको फेस के साथ साथ नेक पे लगाना नहीं भूलना, क्योंकि अगर आपका फेस अलग से चमकेगा और नेक निगलेक्ट होते होते हमारी काली रह जाती है। तो आपने फेस के ऊपर तो लगाना ही है और पूरी नेक के ऊपर भी अच्छे से अप्लाई करना है, और अपनी फिंगर की हेल्प से भी आप अप्लाई कर सकते हो। और जैसे मैं बोल रही थी कि इसको दिन में अगर आपने लगाना है, मान लीजिए सुबह, तो इसमें विटामिन सी होता है बीटरूट में, तो इसके बाद आपने अच्छा सा ब्रॉड स्पेक्ट्रम बढ़िया वाला आपने लगाना है सनस्क्रीन लोशन। तो चलिए अब मेरा जो ये 20 से 25 मिनट हो गए हैं और अब ये मेरा पूरा फेस पैक हो गया है dry. As you can see मेरी नेक से तो झड़ना शुरू हो गया था, तो इतना आपने इसको ड्राई करना है। एक इसके साथ क्या है, आपकी स्किन को ये बहुत अच्छे से टाइट भी करता है एज यू कैन सी. अब वॉश करने के बाद एज यू कैन सी कितनी ज़्यादा मेरी स्किन पहले से ज़्यादा ब्राइटन अप हो गई है एंड मेरी स्किन के ऊपर चमक देख रहे हैं आप एज यू कैन सी. तो बिल्कुल कोई मेकअप नहीं है और धीरे धीरे मेरे जो एक्ने स्पॉट्स हैं, जो एक्ने मार्क्स हैं, उनको भी इसने कम कर दिया है और इतनी ठंडक फील होती है आपकी स्किन के ऊपर। पोर्स को टाइटन करता है, श्रिंक कर देता है पोर्स को अच्छे से। अगर आपकी रिंकल्स है ना, तो मैं आपको गारंटी देती हूँ, अगर आप इसको हफ्ते में तीन बार लगाते हो, अगर आप लगाना चाहते हो तो आप रूटीन में भी अप्लाई कर सकते हो, अगर ज़्यादा से ज़्यादा इसका आपको अच्छा इफेक्ट चाहिए, जल्दी इफेक्ट चाहिए, लेकिन कॉन्स्टेंटली यूज़ करना है। और आपको लिंक डाल दूँगी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ऐसी गोरी चमकदार त्वचा अगर आपको चाहिए तो आप ज़रूर से इस DIY मास्क को ट्राई करना, जिसके साथ आपकी स्किन चमकदार भी बनेगी और आपकी फेस की जो हर तरह की प्रॉब्लम है, ब्लेमिशेस की, मलाज्मा की, वो बिल्कुल दूर हो जाएगी। तो चलिए, यही था मेरा जो DIY face mask, जिसको मैंने बनाने के लिए आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताया है। कोई आपको महंगे महंगी क्रीमें यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत महंगे महंगे लोशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care.